Hello friends, this is Pooja and welcome to my YouTube channel E Tutor. आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के child development and padagogy session की। Child development and pedagogy session का ये पार्ट फाइव है, जिसमें हम कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और उन उनके बारे में डिटेल से जानेंगे। तो आज के सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन है, लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित निम्नलिखित चरणों में से प्राथमिक विद्यालय के बच्चे किन चरणों का अनुसरण करते हैं? यानी लॉरेंस कोहलबर्ग के का जो नैतिकता का सिद्धांत है, जिसमें तीन स्तर और छह अवस्थाएँ हैं, उसमें से प्राथमिक स्तर के बच्चे जो हैं किस चरण का अनुसरण करते हैं, यानी किस स्तर का अनुसरण कर, करते हैं। फर्स्ट है आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण, बी है व्यक्तिकता एवं विनिमय, सी है अच्छे अंतःवैयक्तिक संबंध, डी है सामाजिक अनुबंध और व्यक्तिगत अधिकार। ऑप्शन देख लेते हैं ए एंड ए और डी, दूसरा ऑप्शन है ए एंड सी, तीसरा है B and A and fourth है बी एंड डी। चलिए देख लेते हैं पहले लॉरेंस कोहलबर्ग का नैतिकता का सिद्धांत क्या है। लॉरेंस कोहलबर्ग ने नैतिकता के सिद्धांत में तीन स्तर और छह अवस्थाएं बताई हैं। पहली अवस्था है प्राक यानी परम पूर्व परंपरागत अवस्था, जिसे प्री कन्वेंशनल स्टेज कहते हैं, यानी प्री कन्वेंशनल लेवल कहते हैं। सेकेंड है कन्वेंशनल लेवल यानी परंपरागत अवस्था, जिसमें दो जिसमें दो अवस्थाएं हैं, यानी कन्वेंशनल लेवल पे भी दो अवस्थाएं हैं, दो स्टेजेस हैं। थर्ड लेवल है पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज, जिसमें जिसमें दो अवस्थाएं इसमें भी हैं, टू स्टेज हैं। तो पहली पहला जो लेवल है पूर्व परंपरागत अवस्था, जिसमें प्राथमिक स्तर के बच्चे पूर्व परंपरागत अवस्था में आते हैं। प्राथमिक विद्यालय के जो बच्चे होते हैं वो पूर्व परंपरागत अवस्था में आते हैं, यानी प्री कन्वेंशनल स्टेज पे ही लेवल पे ही आते हैं वो, जिसमें दो अवस्थाएं हैं। पहली अवस्था है रिवार्ड एंड पनिशमेंट की, यानी आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण की, जिसमें जिसमें नैतिकता इस लेवल तक होती है केवल कि यदि बच्चे को किसी कार्य के लिए मना किया जाता है, यानी उसे डांट पड़ती है, तो वो समझता है कि उसके द्वारा किया गया कार्य गलत है, और यदि उसके द्वारा किए गए कार्य के लिए उसे प्रशंसा मिलती है, उसे डांट नहीं पड़ती, तो उसे लगता है कि जो कार्य वो कर रहा है वो सही है। सेकेंड अवस्था इसकी वो इस इसकी जो सेकेंड स्टेज है वो है व्यक्तिकता और विनिमय, यानी म्यूचुअल एक्सचेंज की स्टेज या फिर टिट फॉर टैट की स्टेज भी कहते हैं। इसमें बच्चा उसके साथ जो जैसा व्यवहार करता है वैसा ही व्यवहार करने की कोशिश करता है।
जैसे एक बच्चे ने यदि किसी की कॉपी फाड़ दी तो वो भी उसकी कॉपी फाड़ देगा, यानी बदले की बदले की भावना होती है, यानी जो जैसा व्यवहार करता है उसके साथ वैसा करने की भावना इस स्टेज में होती है। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा बी और ए। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही ऑप्शन होगा, यानी आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण, बी व्यक्तिकता और विनिमय, यानी इसका सही answer option number third third होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश के अलावा निम्नलिखित घटना वृत्तांत रिकॉर्ड की विशेषताएं हैं। फर्स्ट, यह घटनाओं का सही वर्णन है। सेकेंड, यह बच्चे के व्यक्तिगत है, यह पर्याप्त विस्तार से पूर्ण तथ्यात्मक प्रतिवेदन है। फोर्थ है, यह व्यवहार का व्यक्तिनिष्ठ साक्ष्य है, इसलिए यह शैक्षणिक क्षेत्र के लिए प्रतिपुष्टि उपलब्ध नहीं कराता है। तो इसका सही आंसर होगा यह व्यवहार का व्यक्तिनिष्ठ साक्ष्य है, इसलिए यह शैक्षणिक क्षेत्र के लिए प्रतिपुष्टि या फीडबैक उपलब्ध नहीं कराता है, क्योंकि जो घटना या वृत्तांत रिकॉर्ड होता है, यानी एनेक्डोटल रिकॉर्ड जो होता है वो एक प्रकार का व्यक्तिनिष्ठ साक्ष्य है, इसलिए शैक्षणिक क्षेत्र के लिए इस इसमें विशेष फीडबैक नहीं उपलब्ध होता। शैक्षणिक क्षेत्र का जो फीडबैक हो, होता है, यानी प्रत्येक स्तर पर बच्चे ने कितनी प्रो, प्रोग्रेस की है उसका रिकॉर्ड पोर्टफोलियो रिकॉर्ड में रखा जाता है। थर्ड क्वेश्चन है, मान लीजिए आप शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष हैं, आप अपने अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले विद्यालय की शिक्षा की संपूर्ण गुणवत्ता को सुधारने के लिए क्या योजना बनाएंगे? इस प्रकार का प्रश्न का एक उदाहरण है, यानी जो ये प्रश्न दिया गया ये किस प्रकार के प्रश्न का एक उदाहरण है। ये फर्स्ट है उच्च स्तरीय अभिसारी, सेकेंड है उच्च स्तरीय अपसारी, थर्ड है निम्न स्तरीय अभिसारी, फोर्थ है निम्न स्तरीय अपसारी। तो इसका सही आंसर होगा उच्च स्तरीय अपसारी, यानी ये डाइवर्जेंट थिंकिंग का उदाहरण है, यानी बच्चे की डाइवर्जेंट थिंकिंग को प्रमोट कर रहा है ये क्वेश्चन, जिसमें वो अपने विचार अभिव्यक्त कर सकते हैं। इस क्वेश्चन का कोई एक निश्चित उत्तर नहीं है, यानी ये इस क्वेश्चन का आंसर बच्चा अपनी समझ के अनुसार देगा। तो ये एक उच्च स्तरीय अपसारी चिंतन को प्रोत्साहित करने वाला क्वेश्चन है, जिसे शॉर्ट में हॉट्स भी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, एक विद्यार्थी कहता है उसका दादा आया है। एक शिक्षक होने के नाते आपकी प्रतिक्रिया होनी चाहिए, यानी एक स्टूडेंट है जो कहता है उसका दादा आया है, तो एक शिक्षक होने के नाते आप क्या प्रतिक्रिया इस पर देंगे? फर्स्ट, अच्छा उसके दादाजी दादाजी आए हैं। सेकेंड, बच्चे आप सही वाक्य नहीं बोल रहे हैं। थर्ड, दादा आया है की जगह दादाजी आए हैं कहना चाहिए। फोर्थ है, आप अपनी भाषा पर ध्यान दीजिए। तो इसका सही आंसर क्या हो सकता है, चलिए जान लेते हैं।
इसका सही आंसर होगा अच्छा उसके दादाजी आए हैं। यानी आप उस वाक्य को रिपीट करेंगे जिस हिसाब से मतलब जैसे उस वाक्य को बोलना चाहिए उस हिसाब से आप उस वाक्य को रिपीट करेंगे। यानी उसका दादा आया है कि बजाय आप बोलेंगे अच्छा उसके दादाजी आए हैं, जिससे बच्चा सुनेगा तो वो फॉलो करेगा, क्योंकि बच्चा पढ़ने से ज़्यादा जो शिक्षक का व्यवहार होता है उसको सीखते हैं। यानी शिक्षक किस तरीके से बोलता है, किस तरीके से व्यवहार करता है, उसको ज़्यादा वो सीखते हैं, यानी अनुकरण करके ज़्यादा सीखते हैं ये। बच्चों को अच्छी बातें ना बताकर बल्कि अपने आचरण के द्वारा उन अच्छी बातों को उनके सामने प्रदर्शित करके हम उनमें अच्छा व्यवहार, उन्हें अच्छा व्यवहार सिखा सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन है बच्चे आप सही नहीं बोल रहे हैं, यानी बच्चों को ये सिखाना नहीं कि आप सही बोल रहे हैं कि नहीं बोल रहे हैं, कह के नहीं सिखाना बल्कि उसे आचरण में प्रदर्शित करना है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा। फिफ्थ क्वेश्चन है अभिप्रेरणा है, यानी उपलब्धि अभिप्रेरणा क्या है, जो अचीवमेंट मोटिवेशन है वो क्या है। फर्स्ट, चुनौतीपूर्ण कार्य में डटे रहने की प्रवृत्ति। सेकेंड, असफलता से बचने की प्रवृत्ति। थर्ड, सफलता एवं असफलता को समान रूप से स्वीकारने की तत्परता। फोर्थ, बिना विचारे जल्दबाजी में कार्य करने की प्रवृत्ति। तो चलिए देख लेते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर होगा चुनौतीपूर्ण कार्य में डटे रहने की प्रवृत्ति, यानी जो उपलब्धि प्रेरणा होती है उसके द्वारा हम किसी भी कार्य में डटे रहते हैं, यानी उस कार्य को कंटिन्यूअस करते रहते हैं, उसको हम असफलता के डर से छोड़ नहीं देते हैं, इसलिए इसका सही आंसर फर्स्ट होगा। असफलता से बचने की प्रवृत्ति, अभिप्रेरणा के माध्यम से आप असफलता से नहीं बच सकते बल्कि आप सफल होने के लिए प्रयास कर सकते हैं बार बार। असफलता से बचने का तरीका उपलब्धि अभिप्रेरणा नहीं है, बल्कि इसके द्वारा हम असफलता से आगे बढ़कर अपनी सफलता के लिए बार बार प्रयास कर सकते हैं और जब तक सफलता नहीं मिलती तब तक हम उस कार्य को करने में डटे रहते हैं। तो इसलिए इसका पहला आंसर, पहला इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, चुनौतीपूर्ण कार्य में डटे रहने की प्रवृत्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यार्थियों से प्रतिक्रिया प्राप्त करने का आदर्श प्रतीक्षा समय के सही अनुपात में होना चाहिए। फर्स्ट है पाठचर्या में प्रकरण विशेष के लिए आवंटित समय। सेकेंड है प्रश्न का कठिनाई स्तर। थर्ड है पिछले पाठों से प्रश्नों का उत्तर देने के लिए विद्यार्थियों द्वारा लिया गया समय। फोर्थ है वास्तविक जीवन में फोर्थ है वास्तविक जीवन में प्रश्न की प्रासंगिकता, यानी इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा प्रश्न का कठिनाई स्तर, यानी विद्यार्थियों के लिए जो प्रतिक्रिया यानी प्रतीक्षा समय है प्रतिक्रिया करने का, उसका निर्धारण हम किस आधार पर करेंगे? तो प्रश्न की कठिनाई स्तर के आधार पर करेंगे। यानी जब कठिन प्रश्न है तो उसके लिए हमें हम ज़्यादा समय देंगे और जो सरल क्वेश्चंस हैं उनके लिए हम कम समय आवंटित करेंगे। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, सीबीएसई द्वारा प्रस्तावित समूह परियोजना गतिविधि का एक सशक्त माध्यम है। यानी जो सीबीएसई द्वारा प्रस्तावित समूह परियोजना गतिविधि है वो किस का एक सशक्त माध्यम है? इस यानी इसके द्वारा क्या सिखाने का प्रयास किया गया है? फर्स्ट है सामाजिक भागीदारिता को सुनिश्चित बनाना, सेकेंड है शिक्षकों के भार को हल्का करना, थर्ड है रोज़मर्रा के शिक्षण से होने वाले तनाव को दूर करना, फोर्थ है अनेकता में एकता की संकल्पना का प्रचार प्रसार करना। चलिए देख लेते हैं इसका सही आंसर। इसका सही आंसर है सामाजिक भागीदारिता को सुनिश्चित करना। यानी जब समूह में कार्य दिया जाएगा तो बच्चे एक दूसरे से इंटरेक्ट होंगे और उनमें एक दूसरे के को जानने का मौका मिलेगा, जिससे उनमें एक समूह की भावना आएगी और सामाजिक भागीदारिता को बढ़ावा मिलेगा और इसलिए इसका सही आंसर सामाजिक भागीदारिता को सुगम बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉन डीवी द्वारा समर्थित लैब विद्यालय के उदाहरण, यानी जो जॉन डीवी द्वारा लैब विद्यालय स्थापित किए गए थे वो किस प्रकार के विद्यालय के उदाहरण है? फर्स्ट है फैक्ट्री विद्यालय, सेकंड है प्रगतिशील विद्यालय, थर्ड है पब्लिक विद्यालय, फोर्थ है सामान्य विद्यालय। तो इसका सही उत्तर है प्रगतिशील विद्यालय। यानी जॉन डीवी द्वारा जो लैब विद्यालय स्थापित किए गए थे वो एक प्रकार के प्रगतिशील विद्यालय थे, जिसमें बच्चे को करके सीखने पर का अवसर दिया जाता है, यानी लर्निंग बाय डूइंग को प्रमोट किया जाता है और बच्चे को रटंत प्रणाली से मुक्त शिक्षा उपलब्ध कराई जाती है, जिसमें जिसमें शिक्षा प्रणाली में बच्चा केंद्र में होता है, यानी चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन पर बल दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगमकर्ता का स्वनियमन क्या का क्या अर्थ है? यानी अधिगमकर्ता का स्वनियमन से क्या तात्पर्य है? फर्स्ट है स्वानुशासन और नियंत्रण, सेकंड है आप अपने सीखने का स्वयं अनुवीक्षण करने की योग्यता, थर्ड है शिक्षार्थी निकाय द्वारा बनाए गए नियम एवं विनियम, फोर्थ है विद्यार्थियों के व्यवहार के लिए विनियमों का निर्माण करना।
इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकेंड, अपने सीखने का स्वयं अन्वीक्षण करने की योग्यता, यानी अधिगम स्वनियमन का जो अर्थ है वो है अपने द्वारा जो सीखा गया उसको स्वयं ही परीक्षण कर लेना, यानी स्वयं ही चेक करना कि कितना हमने सीखा है, उसका असेसमेंट स्वयं कर लेना, स्वनियमन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेंथ, आंतरिक रूप से अभिप्रेरित विद्यार्थी। फर्स्ट के लिए पुरस्कार की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। सेकेंड के लिए बाह्य पुरस्कार उसकी अभिप्रेरणा को बनाए रखने के लिए पर्याप्त नहीं है। थर्ड है का बाह्य रूप से अभिप्रेरित विद्यार्थी की तुलना में अभिप्रेरणा स्तर कम होता है। फोर्थ है के लिए औपचारिक शिक्षा की आवश्यकता नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। यानी एक विद्यार्थी जो कि आंतरिक रूप से प्रेरित है, न कि बाह्य कारकों से प्रेरित है, उसके लिए पुरस्कार की कोई आवश्यकता नहीं है, तो ऐसा नहीं है। सेकेंड है उसके लिए बाह्य पुरस् बाह्य पुरस्कार उसकी अभिप्रेरणा को बनाए रखने के लिए पर्याप्त नहीं है, तो इसका सही आंसर है बाह्य अब पुरस्कार जो है उसकी प्रेरणा को बनाए रखने के लिए पर्याप्त नहीं है। यानी आंतरिक रूप से प्रेरित व्यक्ति के लिए बाह्य पुरस्कार केवल पर्याप्त नहीं है। किसी भी कार्य को जारी रखने के लिए, लंबे समय तक करने के लिए आंतरिक प्रेरणा की आवश्यकता होती है, न कि बाह्य पुरस्कार की आवश्यकता। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकेंड होगा के लिए बाह्य पुरस्कार उसकी अभिप्रेरणा को बनाए रखने के लिए पर्याप्त नहीं है। Thanks for watching friends, आज के सेशन में बस इतना ही। अगर आपको सेशन पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।